आज हम बनाने जा रहे हैं मूंगदाल खिचरी वेजटेबल खिचरी यह देखिए इसके लिए हमने ना मूंगदाल ली है छिलका मूंगदाल है इसमें हम आधा कफ है और थोड़ा सा हमने छोड़ दिया है उपर से उसमें हम चावल फिल करतेंगे बस आप सुचे बहुत ही थ इतना सा थोड़ा सा गयप हमने छोड़ा है और इसमें हम दो मुठी के करीबी चावल ला जाएगे यानि पूरा आधा कफ हमने इसको ले लिया है तो अब इनको मिक्स करके हम अच्छे से धोलेते हैं यह हमने अच्छे से वाश कर लिया है दो तीन बार और यह थोड़ी दे नाहीं विगोना है यह देख़ए हम इसके लिए वेजेटिबल ले रहे हैं यह हमने एक टमाटर को बारी कट कर लिया है। गोबी है, आधा कप के करीब कटी हुई, दस बारा के करीब बीम्स हैं, जिनको बारी काट लिया है, एक प्याज है कटा हुआ, एक इंच अद्रक को बारी चॉप कर लिया है, हल्दी है, जीरा है, हींग है, नमक है, और ये देखें हमने कुछ मटर भी लिया है, तो सब्जिया हमने एक जीरा डाल के देखा है, गरम होने के इतजार करते हैं, हमने इसमें 1 फोर टी स्पून हींग डाल दिया है, आधा चमच जीरा डाल दिया है, अब साथ साथ हम इसमें डालेंगे प्याज, अधरक, इसको मिक्स करेंगे, ये कीन मानिए ये खिश्री बहुत तेशी बनाइएगा, वन फोर टी स्पून के करीब हमने हल्दी डाली है, और अब हम इसमें डाल देए हैं प्याज, घुमिंगे इसको इसको तेशे से, गैस को मिदियम ही रखेंगे, और प्याज बुनते हैं, ये देखें प्याज बून गई है और हम इसमें डाल देए हैं तमातर इसको अच्छे से मिक्स करते हैं, मीडियों क्लीम पर आपको अच्छे से बूनना है, और जब भी कभी आपका सबजी खाने का, रोटी खाने का मन नहीं है, तो इवनिंग डिनर के लिए ये खिचली बेस्ट है, स्वाद के अनुसार हम डालेंगे इसमें नमक, और नमक डालने हम इसमें एक चमत धनिया पाउडर, फोड़ा सा गरम मसाला, वन फो टी स्पून के करीब, क्योंकि ये दिखा है, घर का बना हुआ गरम मसाला है, इसको अच्छे से बून लेंगे, मटर डाल दी हैं हमने, और ऐसे करके न हुम सारी सब्जियां इसमें डाल देंगे, सब्ज अपनी मर्जी से आप कम ज्यादा या जो आपको पसंद है वो एड़ कर सकते हैं, जो नहीं पसंद है वो skip कर सकते हैं, आलू चाहें तो एक आलू भी डाल सकते हैं, चॉइस इस यौस, इनको भी एक मिनट के लिए हम बूनेंगे, अब हम इसमें ये धुली हुई डाल दाल दाल चावल जो हमने दो के अच्छे से रखा है, इसको पूरा निकाल के डाल देंगे, इसको भी हम एक मिनट के लिए भूनेंगे, तो देखिए हमने इसको अच्छे से भूनना है, ये छोटी छोटी टिप्स और ट्रिक्स हैं, जो चीजों को यमी बनाती हैं, टेस्टी बन एक मिनट के लिए हम इसको भूनेंगे और अब हम दाल देखे इसमें पानी दाल दिया है पाँच गुना यानि जिस कप से मैंने नापा है ना आधा कप उसको मैंने पाँच कप डाला है और आप देखे इस तरह से पानी डूप जाना चाहिए और यहां पे आपना नमक देख लेंगे थोड़ा सा तेज होगा तो आप इसको परफेक्ट मानिए क्योंकि बाद में खिष्डी में नमक मिलाना बहुत मुश्किल होता है तो अब हम कुकर बंद करते हैं कि दो बिशन लाने के बाद हम कुकर को बंद करतेंगे पृष्यर अपने आप ठंडा होने देंगे पुप्त फोड़ कर ले कि अ ये देखिए बहुत बहुत यमी ये मसाला खिचडी बनी है मैं आपको चला कर दिखाऊं ये देखिए बहुत ही बढ़िया और ये थोड़ी देर में और थिक हो जाएगी ये देखिए और थोड़ी देर में ये रखे रखे न और थिक हो जाएगी तो बहुत अच्छी ये खिचडी बन कर तयार है, मिर्च हमने बिल्कुल नहीं डाली है, अगर आप मिर्च खाते हैं, तो हरी मिर्च या लाल मिर्च आप डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाली है, तो आई ये करते हैं इसकी प्लेटिंग, ये देखे, प्लेटिंग से पहले हमने इसको एक तो मिनट ऐसे चला लिया है ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए गैस पर रख लिया है यह देखे और अब यह हमारी किचडी सर्व करने के लिए बिलकुल तयार है और बहुत ही यमी लगती है जादा अगर आप इसको ठिक करेंगे ना तो खाने में अच्छी नहीं लग हाही है मतब सब्चा अवगारा कितने अच्छे से इसमें मिक्स हो गई थें आप देखिये और कितने अच्छे से लिपत्व किच्डिय ऐसे बनी है मैं आपको यहां दिखाना augun तो बहुत ही अच्छी और गली हुई बनी है जरूर ट्राइ कीजिएगा ट्राइ करने के बाद ही पता चलेगा कि यह रेली में बहुत ही अमने है थेंक यू सो मुच फो वाच वाच वेड़ा स्वी